अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Take out your Urdu book. सबसे पहले रब्बी ज़िदनी इल्मा पढ़ लें, इल्म इज़ाफ़े की दुआ। रब्बी ज़िदनी इल्मा। Now open page number two. Here is number two. आज हम अलिफ लिखेंगे अगेन दोबारा से। Please parents mention the date over there. Color here also, which date is today and which day is today. जो दिन है उसमें कलर कर दीजिए और जो डेट है उसमें कलर कर दीजिए। अब हम आज अलिफ लिखेंगे। अलिफ से अंगूर, अलिफ से अंडे। हमने टीचर ने आपको कल बताया था। अलिफ से अनार, अलिफ से अल्लाह। आज टीचर आपको अलिफ से दो नई चीज़ें बताती हैं कि अलिफ से दो नई चीज़ें क्या आती हैं। अलिफ से आता है अंगूर और अलिफ से आते हैं अंडे। अलिफ से आते हैं अंगूर और अलिफ से आते हैं अंडे। अलिफ से अनार, अलिफ से अल्लाह, अलिफ से अंगूर, अलिफ से अंडे। Today you have to complete this page. You have to trace this page. Trace with me. Come down, stop. Start. Come down, stop. Start. Start from the very first dot and follow the other dots. Come down, come down and stop. सबसे पहले डॉट से हम स्टार्ट करेंगे, नीचे आएंगे और स्टॉप। फिर सबसे पहले डॉट से स्टार्ट करेंगे, नीचे आएंगे एंड स्टॉप। इसी तरह आप ये पूरा पेज कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आपको पता है अलिफ से अंगूर आते हैं, तो टीचर अब अंगूर की कहानी सुनाएंगी आपको, ठीक है। कौन कौन सुनेगा मुझसे कहानी अंगूर की? वेरी गुड। चलिए आइए हम अलिफ से अंगूर की कहानी सुनते हैं।
अंगूर खट्टे हैं। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक जंगल में एक लोमड़ी रहती थी। एक दिन वो रास्ते में जा रही थी कि उसने एक अंगूरों की बेल देखी जिस पर बहुत सारे अंगूर थे।
उसने उछल उछल कर अंगूरों को तोड़ने की कोशिश की। उसने बहुत कोशिश की, लेकिन अंगूर उसके हाथ न आए। ये सब कुछ पास बैठा दरख्त पर एक उल्लू देख रहा था। उल्लू ने कहा, क्या हुआ लोमड़ी, तुम ये अंगूर नहीं तोड़ पाई और ये तुम अंगूर नहीं तोड़ पाओगी क्योंकि ये तो बहुत ऊपर हैं। लोमड़ी ने उल्लू की तरफ देखा और कहा, नहीं नहीं, मुझे ये अंगूर नहीं चाहिए क्योंकि ये तो खट्टे हैं। उल्लू ये बात सुनकर हंसने लगा और लोमड़ी मायूस होके वहाँ से चली गई। तो बच्चों, हमने आज ये सीखा कि हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए और कोई चीज़ हम हासिल ना कर सकें। अगर कोई चीज़ हम हासिल ना कर सकें तो उसके बारे में बुरा भला कहने के बजाय हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम उसे कर सकें, और अगर हम कभी कर ना पाएँ तो हमें मायूस नहीं होना चाहिए।